अमेरिका फर्स्ट की पॉलिसी पर चलने वाले डोनाल्ड ट्रंप की जीत से जहां अमेरिका में जोश और जश्न का माहौल है, तो वहीं देश में खासकर प्रयागराज में ट्रंप के दोबारा राष्ट्रपति चुने जाने के बाद का असर दिख रहा है। यहां लोग खुशियां मना रहे हैं।
हमारे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के साथ उनके बहुत ही घनिष्ठ और अच्छे मित्रता भाव संबंध हैं। हम लोगों को बड़ी खुशी है कि ऐसे राष्ट्रपति बनने जा रहे हैं जिससे भारत और मजबूत होगा और भारत शीघ्र से शीघ्र विश्व गुरु बनेगा।
ट्रंप ने जो बांग्लादेश के खिलाफ आवाज़ उठाई थी, हिंदू का उन्होंने साथ दिया, तो हिंदुस्तान के लिए गर्व की बात है कि ट्रंप हम अमेरिका के राष्ट्रपति जीते।
ट्रंप का जो नेतृत्व रहा है वो आतंकवाद के विरुद्ध रहा है, इसलिए अमेरिका की जनता ने और बहुत सारे हमारे भारतीय जो वहाँ पर निवास कर रहे हैं नागरिक के रूप में, उन लोगों ने भी ट्रंप को अपना आशीर्वाद दिया है।
साफ है, भारत में भी ट्रंप की जीत पर खुशी मनाते लोग देखे जा सकते हैं। तो वहीं ट्रंप की जीत का स्वागत भारतीय शेयर बाजारों ने भी किया है। सेंसेक्स 901 अंक चढ़ा तो एनएसई ने 270 अंकों का उछाल दिखाया। IT शेयरों में भी तेजी देखी गई। फिर भी सवाल है कि क्या वाकई भारत और अमेरिका के बीच अब संबंधों की नई कहानी लिखी जाएगी? दरअसल कई मामलों में डोनाल्ड ट्रंप भारत का साथ देते दिखे हैं, तो कई ऐसे मुद्दे भी हैं जहां डोनाल्ड ट्रंप की अमेरिका फर्स्ट की नीति आड़े आती है। व्यापार से जुड़े समझौते हों या फिर रक्षा से जुड़े अहम सौदे या फिर आम भारतीयों से जुड़ा कोई मुद्दा, अमेरिका की ट्रंप सरकार अपने पिछले कार्यकाल की पॉलिसी को ही आगे बढ़ाती दिख सकती है। यानी आने वाले दिनों में इमिग्रेशन का मुद्दा फिर छाया रह सकता है।
हमारे अपने अमेरिका के साथ बहुत अच्छे रिश्ते हैं, इसलिए ये और भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। लेकिन मैं फंडामेंटली मानता हूँ कि जिस तरह हम अब दुनिया की 5वीं बड़ी इकोनॉमी बन गई, थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बनने जा रहे हैं, हमारी सिचुएशन ऐसी है कि अमेरिका को भी हमारे में इंटरेस्ट है और इसमें चाहे ट्रंप या कमला हैरिस जीती, जो भी होता उनको भी हमारे में इंटरेस्ट होता। तो मैं ओवरऑल मानता हूँ कि इस जीत के लिए भी भारत के लिए फ़ायदा है, अपॉर्चुनिटीज़ हैं, चैलेंजेस भी ज़रूर होंगे, लेकिन अपॉर्चुनिटीज़ होंगे और हम वेल प्लेस्ड हैं अपॉर्चुनिटीज़ का फ़ायदा लेने के लिए।
आपको बता दें कि ट्रंप के पिछले कार्यकाल यानी 2017 से 21 के बीच अमेरिका भारत को हथियार सप्लाई करने वाला दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा देश बन गया था। साल 2020 में भारत और अमेरिका के बीच 25,282 करोड़ रुपए के हथियारों का सौदा हुआ था, लेकिन भारत के खिलाफ जाते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने H-1B visa का विस्तार रोक दिया, जिसके बाद दोनों देशों में तल्खी भी आई।
यही नहीं, ईरान के साथ काम करने में भी भारत को दिक्कतों का सामना करना पड़ा, क्योंकि ट्रंप ने अपने पहले कार्यकाल में ईरान पर प्रतिबंध लगा दिए थे। रूस के साथ मिसाइल डील पर भी ट्रंप खुश नहीं दिखे थे और भारत को 46,366 करोड़ रुपए की डील तोड़ने का दबाव बनाते दिखे थे। हालांकि ट्रंप अच्छे से जानते हैं कि जैसे ट्रंप और मोदी अच्छे दोस्त हैं, उससे कहीं ज्यादा पुतिन और मोदी गहरे दोस्त हैं, जबकि चीन को ध्यान में रखकर भी ट्रंप भारत से अपने रिश्तों को निभाने की कोशिश करेंगे। जाहिर है, एक तरफ वर्ल्ड ऑर्डर पर ट्रंप की नजर है तो दूसरी ओर भारत की अहमियत ट्रंप अच्छे से जानते हैं।
भारत और अमेरिका के संबंध एक दूसरे के साथ बहुत अच्छे हैं। खासतौर पर व्यापार और निवेश के क्षेत्र को लेकर दोनों देशों के बीच समय समय पर नए नए समझौते होते रहते हैं। लेकिन अब जब ट्रंप की अमेरिका में वापसी हुई है तो भारत के साथ व्यापार और निवेश के क्षेत्र में और ज्यादा बल मिलने की उम्मीद है, क्योंकि मोदी और ट्रंप एक दूसरे के बहुत अच्छे दोस्त हैं।
ट्रंप के दोबारा राष्ट्रपति बनने के बाद पश्चिमी एशिया के देशों के साथ अब संबंध नए सिरे से दिखाई देंगे, तो दूसरी ओर ट्रंप पहले दिन से ही ईरान को दुश्मन की तरह देखेंगे, यानी नेतन्याहू को लड़ने के लिए प्रोत्साहित करेंगे।